कुछ ही घंटों में प्रदेश के मुख्यमंत्रियों की बैठक प्रधानमंत्री के साथ होगी कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। यह बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जा रही है। ऐसे समय में जब चिकित्सीय सेवाओं के मामलों के साथ साथ जो प्रवासी लोग फंसे हुए हैं दूसरे प्रांतों में, उन्हें अपने घर कैसे भेजा जाए, मुख्य बिंदु यह भी रहेगा। पिछली बार की बैठक में lockdown और बढ़ाए जाने के पक्ष में कई एक प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। संभवतः इस बार वह नहीं होंगे, कुछ ढील देने के मूड में वह लोग होंगे, क्योंकि लगातार जन दबाव बढ़ रहा है। दोस्तों, सोमवार को आप भिज्ञ हैं इस बात से कि प्रधानमंत्री जी के साथ तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री लोग मुखातिब होंगे और अपने अपने विचार व्यक्त करेंगे। बैठक के उपरांत प्रधानमंत्री जी, जैसा कि पूर्व के तमाम बैठकों के बाद देखा गया है, वह विचार करेंगे, सम्यक विचारोपरांत फिर आएंगे और बताएंगे कि lockdown बढ़ाना है, ढील दिया जाना है अथवा किस तरह के नियमों का पालन करना है, वह बताएंगे और उस प्रकार देश पालन करेगा। आप इस बात से अवगत हैं कि सबसे अधिक लोड इस समय महाराष्ट्र में है, जहां अनेकानेक प्रदेशों के लोग रहते हैं, वहां धंधा व्यवसाय करते हैं, रोजी रोजगार की तलाश में वहीं रह गए हैं, उनके रोजगार इस समय बंद हो गए हैं। अगर वह धंधा व्यवसाय के अलावा कोई छोटी मोटी कंपनियों में नौकरी करते हैं तो वह सारी कंपनियां बंद हैं, वह सभी घर जाना चाहते हैं। बांद्रा और सूरत जैसी जगहों पर जिस प्रकार लोग निकले थे और सोशल डिस्टेंसिंग तार तार हो गई थी, इससे वहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे भयभीत हैं और लगातार केंद्र से कह रहे हैं कि इनको वापस भेजने की व्यवस्था की जाए। यद्यपि दबी जुबान से यह भी कह रहे हैं कि हम इन्हें खाने पीने की सारे इंतजाम कर रहे हैं, लेकिन यह इनका दबाव लगातार घर जाने के लिए है। दोस्तों, इस परिप्रेक्ष्य में केंद्र क्या करता है, रेलगाड़ियों से उन्हें भेजता है, अपने परिवहन जो प्रदेश के परिवहन हैं उनसे भेजता है। इसमें चढ़ बढ़ करके योगी सरकार आगे आई है। उसने कहा थर्मल स्क्रीनिंग करा करके बॉर्डर तक भेजो और हम इन्हें अपने अपने ज़िले तक पहुंचाएंगे। जिन लोगों ने चौदह दिन का क्वारंटाइन पूरा कर लिया है वह घर जाएंगे और जिन्हों जी जो लोग ऐसे हैं उनको उसी ज़िले में क्वारंटाइन कर दिया जाएगा और उसके बाद हम उन्हें एक एक हज़ार रुपया दे करके और एक राशन का किट दे करके भेज देंगे। अब यह है कि कितने लोगों को क्वारंटाइन करेंगे, सरकारों ने शुरू कर दिया है। जनपद के जो जिलाधिकारी हैं इस परिप्रेक्ष्य में वह लोग इस तरह से सामुदायिक किचन और इस तरह के जो शेल्टर रूम है उनकी व्यवस्था करना शुरू कर दिया है। क्या होगा अब यह कुछ घंटे बाद ही आपको पता लग पाएगा कि मुख्यमंत्री लोग क्या कर रहे हैं। इस इन मुख्यमंत्रियों में दिल्ली के मुख्यमंत्री भी हो सकते हैं, क्योंकि दबाव उनके यहाँ भी है। आ, कुछ लोग वहाँ से भेजे गए लेकिन वह संख्या बहुत कम थी। इस परिप्रेक्ष्य में राजस्थान भी चढ़ बढ़ करके आगे आ सकता है, क्योंकि राजस्थान के कोटा में आ, उत्तर प्रदेश को छोड़ करके विभिन्न राज्यों के बच्चे जहाँ हैं, बिहार में भारी मात्रा में बिहार के बच्चे हैं, वहीं अन्य प्रांत भी प्रभावित हैं इससे, उनको भेजा जाए। और राजस्थान में बहुत से प्रवासी मजदूर भी हैं। पंजाब और हरियाणा भी इसमें आगे आ सकता है, क्योंकि तमाम मजदूर गेहूं की कटाई करने गए थे और वहाँ की मिल फैक्ट्रियों में बहुलता में इनकी संख्या है। तो कैप्टन अमरिंदर सिंह भी इस परिप्रेक्ष्य में आगे आकर के अपनी बात कह सकते हैं कि इन्हें भेजा जाए। वहाँ से भी लगातार दबाव बन रहा है। अभी जो केंद्रीय गृह मंत्रालय ने, अब अगली बात मैं बताऊंगा रेलवे की। रेलवे पूरी तौर पर अपने आप को तैयार रखा है, पहले भी तैयार था, उसने बुकिंग भी किया था जिसमें सारे टिकट निरस्त किए गए क्योंकि केंद्र सरकार ने पहले कहा नहीं था और अब बुकिंग बंद है। रेलवे की तैयारी है कि जैसे एरोप्लेन पर जाने के लिए, यात्रा करने के लिए यात्री पहले आते हैं, दो घंटा, ढाई घंटा, तीन घंटा उन्हें पहले पहुंचना होता है, उसी तरह से हमारे रेलवे स्टेशनों पर वह यात्री कई घंटे पहले पहुंचेंगे, उनकी थर्मल स्क्रीनिंग होगी, अन्य जांचें की जाएंगी, मास्क नहीं होगा तो उन्हें रियायती दामों पर मास्क दिया जाएगा, उन्हें सैनिटाइज़र दिया जाएगा, ट्रेनों ट्रेनों को सैनिटाइज किया जाएगा और समस्त सुविधाओं को का ध्यान में रखते हुए मेडिकल के जो भी मानक होंगे उन्हें पूर्ति, उनकी पूर्ति की जाएगी। रेलवे ने यह भी कहा कि हम बीच वाली सीट खाली रखेंगे, एक ऊपर एक नीचे ऐसे करके हम भिजवाएंगे। जनरल में कोई यात्री नहीं जाएगा, जनरल के की बोगियां भी नहीं रहेंगी। आप कैसे करता है, कितनी ट्रेनें चलाता है, लेकिन रेलवे इसके लिए अपने आप को सीना ठोंक करके तैयार रखा है। लेकिन आदेश मिलने की बात है और आदेश तो एक ही को देना है। साहब सो सब होत हैं, बंदे ते कछुना है। माननीय प्रधानमंत्री जी की तरफ सभी लोग टकटकी लगा करके देख रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जो आदेश पारित किया था कि तमाम धंधा व्यवसाय दुकानों को खोलने इत्यादि में छूट दी जाएगी, उन्होंने कहा सैलून बंद रहेंगे, ब्यूटी पार्लर बंद रहेंगे और इस तरह के शराब की दुकानें बंद रहेंगी जिनसे दिक्कत हो सकती है। तो लेकिन उत्तर प्रदेश की सरकार ने अभी तक इसे नहीं माना है और तीन मई तक शायद ही इनका पालन कर पाएँ। किसानों के लिए पहले से भी छूट है, छूट और भी प्रदान की गई है। दुकानें खुलेंगी, सब्जी और किराना की दुकानें खुलेंगी, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। ऐसा ना हो कि लोग नियमों को ताक पर रख करके और निकलें, फिर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ना हो और यह महामारी जो विकराल रूप धारण किए है और भी बढ़ जाए। उत्तर प्रदेश सरकार ने केंद्र सरकार के तौर पर राज्य कर्मचारियों और पेंशनर जो हैं उनके डीए पर रोक लगा दिया है। बढ़े हुए डीए इन्हें प्राप्त नहीं कराए जाएंगे। इसके साथ ही यह जून 2021 तक लागू होगा, जुलाई में जो भी फैसला हो। केंद्र सरकार के लोग प्रभावित होने के साथ साथ प्रदेश के जो लोग प्रभावित हैं उसमें शिक्षक हैं, तमाम राज्य कर्मचारी हैं और निगम के लोग हैं, इन लोगों को उसमें शामिल किया गया है। कुल छः प्रकार के इनके भत्ते हैं जो प्रभावित रहेंगे। इस परिप्रेक्ष्य में शिक्षक, शिक्षणेतर कर्मचारी, राज्य कर्मचारी, स्थानीय निकाय और पेंशनर, यह लोग उसमें शामिल रहेंगे। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने इसका विरोध किया है, कहा है कि ऐसी परिस्थितियों में जहां इन कर्मचारियों की महती भूमिका है, इस वैश्विक महामारी को रोकने में इन लोगों ने जान की बाजी लगाया है, इस तरह से इनका यह डीए और अन्य भत्ते रोके जाने का औचित्य नहीं है। उन्होंने सलाह दिया है। इसमें सोनिया गांधी ने भी यहाँ में यहाँ मिला करके कहा है और उनके सुपुत्र राहुल गांधी भी आगे आए हैं। इन लोगों ने कहा है कि जो नाजायज़ खर्च हैं प्रदेश और केंद्र के, उन पर रोक लगा करके और इन्हें जो सुविधाएं मिल रही हैं इन्हें कदापि न रोका जाना चाहिए। इस तरह का सुझाव उन लोगों ने दिया है। केंद्र की अपील लगातार होती रही है, जो प्राइवेट विद्यालय हैं, जो निजी संस्थाएं हैं, शिक्षण संस्थाएं, कि 3 माह की फीस वे एक साथ न लें। कई बार निशंक जी के, रमेश पोखरियाल निशंक जो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं, उनके हवाले से बात कही गई, अन्य लोगों ने भी कहा, लेकिन निजी स्कूल इस पर ध्यान नहीं दे रहे थे। अब बताया जा रहा है कि निजी स्कूलों ने विचार करना शुरू कर दिया है और 3 माह की फीस एक साथ नहीं लेंगे। अब 3 माह की फीस एक साथ लें चाहे बारी बारी लें, देना तो है ही है, तो लोग भी समझेंगे कि ठीक है, जब एक ही महीने पर फिर चढ़ जाना है तो अब यह कहा गया है। लेकिन अब स्वेच्छा से लोगों को अपने बच्चों को पढ़ाना है, बच्चों को क्लास में खड़ा ना कराया जा सके, खड़ा नहीं कराने का नियम है, आप खड़ा नहीं करा सकते, उनको विद्यालयों से निकाल नहीं सकते, आप पूछ भी नहीं सकते, किसी भी प्रकार अपमानित नहीं कर सकते। यह उनकी भावनाओं के साथ खिलवाड़ होगा और यह एक तरह से आपराधिक कृत्य है। जो आरटीई है उसका भी उल्लंघन है और जो यूजीसी के मानक हैं उनका भी उल्लंघन है इस तरह का। लेकिन आ, ऐसा किया जा रहा है। पहले जो प्राइवेट जो जो बच्चों की बसें थी उनके भी किराए के लिए मांग की गई थी, लेकिन अभिभावकों के प्रबल विरोध के चलते अब वह मांग खत्म हो गई है, लेकिन बार बार अनुरोध कर रहे हैं। अब उनका कहना है विद्यालयों का कि हम अपने कर्मचारियों को तनख्वाह कहाँ से देंगे। इस पर एक ठोस नियम बनाना चाहिए। यह नियम वैसे ही तार तार हो गया जैसे आपने कहा था कि एक महीने का किराया मकान मालिक नहीं लेंगे, मकान मालिकों ने कहा नहीं मानेंगे। मैंने जोर दे करके कहा था कि उत्तर प्रदेश की ही बात करता हूं, उत्तर प्रदेश के Lucknow में दस मामले ऐसे दिखा दिए जाएं जो सीना ठोक करके ऐसे मकान मालिक आए और कहें कि हमने नहीं लिया है। ऐसे दस मामले Varanasi में दिखा दिए जाएं, दस मामले गोरखपुर में दिखा दिए जाएं, दस मामले कानपुर में दिखा दिए जाएं। कोई आया नहीं है चढ़ बढ़ करके इस तरह से कहने के लिए। तो यह आदेश हवा हवाई ही हो गया है। और आगे आ, मुझे उम्मीद है कि इस पर कोई ठोस रणनीति बनाएंगे लोग, लेकिन मुझे नहीं लगता कि कुछ होगा। आ, इस परिप्रेक्ष्य में हमने पहले भी उल्लेख किया था कि कहा गया था कि जो मिल फैक्ट्रियों के मालिक हैं वो अपने कर्मचारियों को एक महीने का वेतन देंगे, उनके सुख सुविधा भोजन पानी का ध्यान देंगे। शायद ही कोई मिल फैक्ट्री का मालिक ऐसा हो जो उनको अकाउंट में पैसे दे दिया हो। अधिकांश श्रमिक ठेकेदार के थ्रू आते हैं, ठेकेदारों ने अपने मोबाइल बंद कर दिया है, ठेकेदारों ने उनको खाना पीना और नहीं। जो कर्मचारी हैं उनका कहना है कि लगातार हम मेहनत करके बारह-बारह घंटे ड्यूटी करते हैं, उससे भी अधिक ड्यूटी करते हैं, उसके बाद तो हमें तनख्वाह मिलता ही नहीं समय से, और हम काम नहीं करेंगे तो कौन मिल फैक्ट्री का मालिक ऐसा है जो हमें वेतन देगा। केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार के लिए विचारणीय प्रश्न है। कहते जाओ कहते जाओ, कोई असर हो तब तो, कोई ठोस रणनीति आपके पास है नहीं, ऐसे में मारा जाएगा। अधिकांश श्रमिक ऐसे हैं जो पंजीकृत भी नहीं हैं, उनको ऐसे ही ठेकेदार के माध्यम से रख दिया जाता है। उनके लिए कोई जो श्रम नियम, श्रम के नियम हैं वह उनके पर प्रचलित नहीं है, क्योंकि वह कहीं पंजीकरण उनका नहीं है। एक बड़ा सवाल हम चलते हैं, नौ मई, नौ मई तक पाकिस्तान में lockdown और बढ़ाया गया है। एक बड़ी बात हम करने जा रहे हैं। सऊदी अरबिया में जो कोड़े बरसाने का कानून था, कोर्ट आदेश करती थी इन्हें सौ कोड़ा लगाया जाए, इन्हें दो सौ कोड़े लगाया जाए, पचास कोड़े लगाए जाए। हत्या और अन्य व्यभिचार के मामले में ऐसे आदेश पारित किए जाते थे। सऊदी अरेबिया की के सुप्रीम कोर्ट ने आदेश पारित किया कि कोड़े लगाने का कार्यक्रम अब बंद। यह अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार जो लगातार दबाव बना रहे हैं और मानवाधिकार के जो कार्यकर्ता हैं वह लगातार दबाव बना रहे थे और सऊदी अरेबिया के इस कानून पर लोग विरोध जता रहे थे। मृत्युदंड और अन्य जेल जुर्माना सब कुछ रहेगा, लेकिन जो कोड़े बरसाने के नियम थे, कभी-कभी तो एक एक हज़ार कोड़े बरसाने का आदेश, पूरा पीठ और पूरे शरीर में फफोले पड़ जाते थे, छील जाता था। तो अब कोड़े बरसाने का कार्यक्रम बंद। सुप्रीम कोर्ट को बधाई और वहाँ सऊदी अरेबिया को भी इसके लिए बधाई। इस तरह के जो नियम प्रचलन में थे वह काफ़ी लोमहर्षक थे, देख करके कलेजा सूख जाता था, ऐसा नहीं किया जा सकता। चलिए दोस्तों, हम अब एक यदुवंशी परिवार, दो, दो यदुवंशी परिवारों को मैं बधाई दूंगा, दो क्या चार समझ लीजिए, लव और कुश, दोनों गुजरात के अहमदाबाद के निवासी हैं, दोनों सगे भाई हैं। लव और कुश के नाम से आप यह समझ सकते हैं कि दोनों जुड़वा भाई होंगे। दोनों की शादी मुंबई में तय थी, काफ़ी तैयारी हो रही थी, दोनों दुल्हनियाँ मुंबई से आनी थी, लेकिन इस lockdown में अब कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी शादी। अग्नि प्रज्वलित होंगी, दूल्हे राजा लोग यहाँ बैठेंगे और दोनों दुल्हनियाँ वहाँ बैठेंगी। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करके मंगल गीत गाए जाएंगे। अग्नि को साक्षी दे करके सप्तपदी सप्तपदी पढ़ा जाएगा। सप्तपदी अभी माननीय प्रधानमंत्री जी ने उल्लेख किया था, मैंने उस पर बड़ा गरियाया था मुझे लोगों ने। मैं सप्तपदी का बताऊंगा कभी, यह भी बताऊंगा कि मैं गलत नहीं था और आज नहीं कल मेरी बात को लोग मानेंगे ही। हो सकता है मैं <laughs> मेरा नज़रिया अच्छा ना हो, लेकिन अब तक जो मैंने सम्यक विचारों पर अंत कहा है तो मैं जानता हूं कि मैंने ठीक कहा है। अलग से उस पर वीडियो करूंगा और जिन लोगों ने कहा है उनका नाम लेकर के उल्लेख करके कर दूंगा। तो दोस्तों, उस यदुवंशी, उन यदुवंशी परिवारों को बधाई जो, अ, कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शादी कर रहे हैं, और जिन लोगों की शादियां टाली जा रही हैं उनसे कहूँगा टालें ना, और ऐसे ही शादियों को करने की ज़रूरत है। इससे हमारा पर्यावरण संरक्षित, संरक्षित रहेगा, हम अनावश्यक खर्च से बचेंगे और आडंबर रहित शादियों को हम बढ़ावा देने में सफल होंगे। मैं हूं Brajbhushan Dubey, YouTube channel Brajbhushan Markandey से। आज स्पेशल bulletin में आप सभी वैश्विक रूप से जुड़े हुए, अ, साथियों को, अ, शालीन भाव से नमस्कार करता हूं। आशा करता हूं आप हमारा हौसला बढ़ाएंगे और आपका स्नेह स्रोत हमारे लिए सूखेगा नहीं। अपने घर से ही लगातार, अ, इस तरह के वीडियो कर रहा हूँ, पूज्य पिताजी के साथ, परिवार के साथ। यद्यपि दो जगह परिवार है और Varanasi में भी है, बच्चे पढ़ाई लिखाई में वहीं हैं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं। अ, प्रधानमंत्री जी ने एकाएक जो lockdown की घोषणा किया उसमें निकलना नहीं हो पाया, तो शहर में है, दिक्कत है, लेकिन ठीक है, आ, पालन किया जाएगा। शालीन भाव से पुनः नमस्कार, धन्यवाद।